पश्चिम bengal में सत्ताधारी पार्टी है तृणमूल कांग्रेस TMC, और बीते लोकसभा चुनाव में इस पार्टी ने पानी की तरह पैसा बहाया। पार्टी के वरिष्ठ नेताओं अभिषेक बनर्जी, महुआ मोइत्रा, शत्रुघ्न सिन्हा समेत 48 उम्मीदवारों को चुनाव लड़ने के लिए 75-75 लाख रुपए पार्टी की ओर से दिए गए। पश्चिम bengal की सभी 42 सीटों पर TMC ने अपने उम्मीदवार उतारे थे। 29 सीटों पर उसे जीत भी मिली। लोकसभा चुनाव लड़ने के लिए पार्टी उम्मीदवारों को जो भुगतान किया गया था, उसका जो पूरा डिटेल सामने आया है, उसके मुताबिक चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवारों पर तीन करोड़ साठ लाख रुपए खर्च किए TMC ने, और ये डिटेल सात जून को निर्वाचन आयोग को पेश की गई है। लोकसभा चुनाव परिणाम चार जून को घोषित हुए। हालांकि तृणमूल कांग्रेस के ज्यादातर उम्मीदवार पश्चिम bengal में चुनावी मैदान में उतारे गए थे, लेकिन कुछ ने असम और मेघालय से भी चुनाव लड़ा था। पश्चिम bengal में सत्तारूढ़ TMC एक मान्यता प्राप्त राज्य स्तरीय पार्टी है, जबकि आम आदमी पार्टी को एक मान्यता प्राप्त राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा हासिल है। उसने अपने तीन उम्मीदवारों को कुल मिलाकर साठ लाख रुपए से कुछ ज्यादा पैसे दिए थे, दिल्ली से और एक गुजरात से। गुजरात के भरूच से आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार चैतर भाई बसावा को साठ लाख रुपए मिले थे और इसका लगभग आधी जो पैसे थे वो सिर्फ गुजरात के लिए ही दे दिया गया था। लेकिन सबसे खास बात यह है कि ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन यानी कि ए I am I am ने अपने अध्यक्ष असदुद्दीन ओवैसी को दो किश्तों में कुल मिलाकर बावन लाख रुपए दिए। हालांकि चुनाव प्रचार पर उम्मीदवार के खर्च की एक सीमा होती है, लेकिन राजनीतिक दल के लिए ऐसी कोई सीमा या कानून लागू नहीं होता। जनवरी 2022 में निर्वाचन आयोग की सिफारिश के आधार पर सरकार ने लोकसभा चुनाव के लिए उम्मीदवारों के कुल चुनाव खर्च की सीमा सत्तर लाख रुपए से बढ़ाकर पचानवे लाख रुपए कर दी थी। विधानसभा चुनाव के लिए भी यह खर्च की सीमा बढ़ाई गई, अट्ठाईस लाख रुपए से बढ़ाकर चालीस लाख रुपए खर्च की सीमा कर दी गई थी। लोकसभा चुनाव के लिए संशोधित व्यय सीमा अब बड़े राज्यों के लिए नब्बे लाख रुपए और छोटे राज्यों के लिए पचहत्तर लाख रुपए है। साल 2024 के लोकसभा चुनाव सात चरणों में हुए, नतीजे चार जून को घोषित किए गए थे। लेकिन जिस तरह से इनके खर्चे का विवरण अब चुनाव आयोग के पास पहुंचा है, उससे पता यह चला कि पश्चिम bengal की mamata सरकार यानी उनकी पार्टी TMC ने जमकर पैसा खर्च किया था लोकसभा चुनाव में, और ये एक बड़ी भी रकम थी। इस बेहद अहम राय पर क्या है आपकी राय, हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएं।